आम तोर पर खट्टी या ठंडी चीजों को खाने से गले में खराश या फिर गला खराब होने जैसी समस्याएं आम बात है यह समस्या बच्चों से लेकर घर के बुजर्ग सभी में पाई जाती हैं इस दिकत को आने के बाद हम एक दम से परिशान हो जाते हैं हमें कुछ भी नहीं सूझता बस सारा दिन ध्यान खराब गले की तरफ चला जाता है चली आज अज अच्प्रकाश के इस कारिक्रम में हम आपकी समस्या का हल बताते हैं आपको कहीं नहीं जाना इस समस्या का हल आपके घर में मिल जाएगा पहला गले को आराम देने का सबसे सही समय होता है रात का वक्त रात को सोते समय दूद में आधी मात्रा में पानी मिलाया कर पीएं इससे गले की खराश कम होगी साथी गर्म हलदी वाला दूद भी बहुत फायदे मंद होगा दूसरा एक कब पानी में चार से पांच काले मिर्च एवं तुलसी की पांच पत्यों को उबाल कर काढ़ा बना लें और इस काढ़े को पीएं ये रात को सोते समय पीने पर लाब होगा इसके अलावा बोजन में आप साधारन चीजें ही खाएं तो बहतर होगा पालक के पत्य को पीस कर इसकी पत्टी बना कर गले में बांधे और 15-20 मिनिट तक इसे बांधे रखने के बाद खोलने इसके अलावा धन्या के दानों को पीस कर उसका पाउडर बनाएं और उसमें गुलाब जल मिला कर गले पर लगाएं इससे भी आराम होगा गले की खराश के लिए काले मिर्च को पीस कर घी या बताशे के साथ चाटने से भी लाव होता है साथी काले मिर्च को दो बदाम के साथ पीस कर सेवन करने से गले के रोग दूर हो सकते हैं गले के खराश या फिर अन्य समस्या होने पर मासाहार, रूखा भोजन, सुपारी, खटाई, मचली, उड़द इन तीनों चीज़े से परहेज ही रखें ताकि गला जल्द ही ठीक हो सके तो दोस्तों, इन उपायों में से किसी एक उपाय को आज माने के बाद जरूर आपके गले को आराम मिलेगा हमारा वीजियो आपको पसंद आया तो लाइक वर शेयर जरूर करें आपकी सेहत से जुड़ी हर फायदे मनचानकारी हम आप तक जरूर पहुचाते रहेंगे